सन 2020, तो 2020 में घर बनाने में कितना खर्चा आता है? काफ़ी लोग कमेंट्स कर रहे थे, सर हमें बताइए कि जो घर है उसको खर्चा बना खर्चा कितना आता है उसको बनाने में। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो में हम सिंपल जानेंगे कि घर बनाने में कितना खर्चा आता है। कि हमारे पास है 900 स्क्वायर फीट, 900 स्क्वायर फीट में कितना होता है हमारे पास 100 गज, ठीक है। 900 स्क्वायर फीट में होते हैं 100 गज। तो 100 गज मैनुअली हर गांव में या फिर शहरों में 100 गज का एक प्लॉट होता है। तो 100 गज के प्लॉट को बनाने में कितना खर्चा आएगा, तो सबसे पहले जान लेते हैं। हमारे पास है 100 गज का एक प्लॉट है, तो उसमें आपने देखा होगा जो बिल्डर होता है, तो बिल्डर क्या लेता है कि जो आपका छत होता है, जो आपकी स्लैब होता है, उसको कवर एरिया से ही मेज़र करता है, उसको ही उसी बेस पे वो पेमेंट लेता है। और तो काफ़ी एरिया होता है प्लिंथ एरिया, मतलब जितना आपका प्लॉट एरिया होता है उस बेस पे लेता है, ठीक है। तो आपके जो अप्रोक्सीमेट जो अप्रोक्सीमेट जो आपका एस्टिमेट बनता है आपका दो तरह से बनता है। एक तो आपका प्लिंथ एरिया से, आपका जो प्लिंथ एरिया जितना आपका बिल्टअप एरिया है, मतलब आपका जितना एरिया पे है, कितना आपका प्लिंथ एरिया है, कितना आपका प्लॉट एरिया, उस बेस पे बनता है। जैसे कि आपने सपोज कीजिए आपका सौ गज नौ सौ स्क्वायर फीट का मकान है, बट लेकिन आप इतना ही बनाना चाहते हो, लेकिन आपने इतना बनाया, प्लॉट तो आपका पूरा है, वो पूरा पेमेंट नहीं करेगा, लेकिन जितना आपका आपने बनाया प्लिंथ लेवल तक उतने तक ही पेमेंट करता है। बट लेकिन काफ़ी जगह पे ये होता है कि पूरे का भी पूरे का भी लेता है ग्राउंड फ्लोर पे, बिकॉज आपका ये बाउंड्री वॉल भी उसमें बनता है, प्लस आपका ये गेट बन गेट इसमें तैयार होता है, गेट का काम होता है, प्लस रैंप का भी काम होता है, और यहाँ पे जब पक्का होता है उसका भी काम होता है, ठीक है। तो इसी बेस पे वो पूरे का इसका कवर एरिया में करता है। तो वो जो अब जब भी आप बात करते हो डिपेंड करता है, ठीक है, जो डिपेंड करता है आपका बिल्डर पे कि वो किस तरह से किस एरिया से कवर करता है। पर लेकिन जो मोस्टली जो कवर होता है आपका स्लैब से। अगर आपका पैंतालीस बाई बीस का प्लॉट है और आपने अपनी स्लैब को, जो आपका लेंटर होता है उसको थोड़ा बढ़ा दिया, मतलब आपका जो छज्जा होता है वो छज्जा भी आपने बढ़ा दिया है, तीन फीट का बढ़ा दिया है, पैंतालीस बाई बीस का प्लॉट है और आपने तीन फीट आपका बढ़ा है, तो जो आपका ग्राउंड फ्लोर पे कवर होगा तो वो एक थंब रूल होता है। तो जितना भी आपका स्लैब को एरिया होता है उस थंब रूल के बेस पे, उसी बेस पे आपका वो कवर एरिया से रेट करता है। जैसे आपका अगर आपके जो एरिया में है हज़ार रुपये स्क्वायर फीट है या फिर बारह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट है, तो वो आपकी स्लैब एरिया से मेज़र करेगा। अगर इसमें आपने सेटबैक में आपने फ्री एरिया छोड़ा है, जैसे कि काफ़ी एरिया में है अपने इसमें जो जाल छोड़ देते हैं, छोड़ा एरिया छोड़ देते हैं, उसको भी वो इसको क्या होता है, इसको इसको वो आधे रेट में कवर करेगा, क्योंकि इसमें बाउंड्री वॉल भी कवर होती है, प्लस इसमें एमएस का जाल लगा या नहीं लगाए वो अलग से आइटम में इंक्लूड हो जाता है। अगर दूसरा थंब रूल ये होता है कि अगर आपने पैंतालीस बाई पच्चीस का प्लॉट है और आपने इधर भी रियर छोड़ दिया है और आगे भी रियर, आगे आगे भी आपने रियर छोड़ दिया और साइड में भी, बैक साइड में भी आपने खाली छोड़ दिया है, आपने इसको छोड़ दिया खाली, इसको छोड़ दिया है और कवर इतना किया है, बट लेकिन आपने कंडीशंस में क्या किया है कि जो छज्जा है आपने जो इसमें सनसेट है वो कम से कम एक फीट या दो फीट तीन फीट चीज़ आपने बढ़ा दिया है। सपोज ये छज्जा इतना बढ़ाया आपने, तो जो मेज़रमेंट होगी आपकी एरिया की, तो वो आपकी जो स्लैब है छज्जा है उसी से मेजरमेंट होगी, ठीक है।
ये तो आपका क्लियर हो गया होगा। अब मैं तीन फीट मैंने इसमें छज्जा आगे बढ़ा दिया ग्राउंड फ्लोर पे, तो वो अब हम जान लेते हैं नंबर्स ऑफ फ्लोर हमें बनाना है इस पर दो फ्लोर, मतलब एक ग्राउंड फ्लोर बनाना है, एक फर्स्ट फ्लोर बनाना है। अब हम देख लेते हैं कि टोटल एरिया क्या होगा। देखिए यहाँ पे जो बिल्टअप एरिया है, प्लिंथ एरिया है, आपने जो कवर किया है वो 900 स्क्वायर फीट का आपका प्लॉट एरिया है। दो आपने फ्लोर बनाए वो आपका बिल्टअप एरिया, मतलब आपका जो प्लिंथ एरिया है जितना आपने कवर किया वो आपका बिल्टअप एरिया है। बट लेकिन वहाँ पे जो स्लैब का जो एरिया है, देखिए आपने छज्जा नीचे भी बनाया है और सेम प्रोजेक्शन आपने ग्राउंड फर्स्ट फ्लोर पे भी आपने ये बनाया है। अगर आपने फर्स्ट फ्लोर पे भी छज्जा तीन फीट बनाया या फिर आपने कुछ हद तक अंदर से कवर किया है, पर लेकिन जो उसका स्लैब है, जिसने जो आपकी स्लैब है वो आपने कवर किया तो वो ही मेजरमेंट होगी, ठीक है। तो वो हमने हमारे पास पैंतालीस फीट, तो यहाँ पे हमारे पास पैंतालीस फीट है, तीन फीट और आगे बढ़ा दिया हमने, पैंतालीस प्लस तीन अड़तालीस फीट हो गया है और प्लस बीस फीट, तो अड़तालीस गुना बीस नौ सौ साठ स्क्वायर फीट। तो टोटल फ्लोर कितने हमारे पास दो, तो हमारे पास उन्नीस सौ बीस स्क्वायर फीट हमारे पास टोटल स्लैब का एरिया हो गया है। अब हम क्या करते हैं कि किसी बिल्डर से या फिर खुद से हम घर बनवा रहे हैं, तो अब जान लेते हैं कि इसमें बनाने में कितना खर्चा आएगा। तो काफ़ी एरिया आपके अलग-अलग एरिया में अलग-अलग रेट हो सकते हैं, तो वो आइटम पे डिपेंड करता है। जैसे जैसे आइटम इंक्लूड होते जाएंगे ऐसे ऐसे रेट जुड़ते जाएंगे, जैसे जैसे क्वालिटी बढ़ती चली जाएगी ऐसे ऐसे उसके क्वालिटी के अकॉर्डिंग ही आपका प्लॉट का जो आपका कवर एरिया का रेट है वो बढ़ता चला जाएगा। जैसे आपको आपको अच्छा घर बनवाना है, मतलब कि आपको हर चीज़ उसमें चाहिए, फर्नीचर, आपका मार्बल्स, मार्बल होनी चाहिए, किचन बाथरूम के अंदर अच्छी क्वालिटी की टाइल होनी चाहिए, तो अच्छा आपके वुडन डोर्स होने चाहिए क्वालिटी में। तो इसी बेस पे क्या है कि आपके जो विथ मटेरियल है, कि आपका जो ओनली प्लॉट एरिया है और विथ मटेरियल आपको काम करवाना है, तो उस बेस पे आपको अट्ठारह सौ से पच्चीस सौ का लगभग आपको कॉस्ट पड़ने वाला है, जिसमें आपकी अच्छी वाली जो टैप होती है, प्लम्बिंग सैनिटरी फिटिंग्स है, वो प्रॉपरली अच्छी वाली फिटिंग्स लग जाएगी, इलेक्ट्रिकल स्विच है वो अच्छी क्वालिटी के लग जाएंगे। उसके बाद हम सेकंड बी क्लास में देख लेते हैं कि थोड़ा इसमें मीडियम क्वालिटी के लग जाए, मतलब आपके इसमें टाइल्स लग जाएंगे, प्लस आपका किचन बाथरूम में अच्छा मीडियम क्वालिटी के टाइल लग जाएंगे, प्लम्बिंग सैनिटरी फिटिंग्स है वो मीडियम क्वालिटी के, तो इसमें सब कुछ थोड़ा मीडियम क्वालिटी है या फिर कुछ आइटम है वो कुछ घट जाएंगे, क्वालिटी अच्छी हो जाएगी पर लेकिन आइटम कुछ घट जाएंगे, इस तरह से हो जाता है। उसके बाद हमारा सेट क्लास सी के अंदर, तो वो इसमें क्या आ जाता है कि स्ट्रक्चर है, आपको ओनली एक फ्रेम स्ट्रक्चर बना दिया जाएगा कॉलम बीम स्लैब से, पर उसके बाद वाइट वॉश कर दिया जाएगा और बस आपको कुछ कुछ मतलब मैनुअली मैनुअली आइटम इसमें जुड़ जाते हैं। आठ सौ रुपये से बारह स्क्वायर फीट, तो आठ सौ रुपये में आपका only structure, paint, white wash plus flooring tile मतलब सैनिटरी फिटिंग्स जस्ट ओनली होता है। कोई इसमें डोर डोर फ्रेम या फिर कुछ वो नहीं होता। इस आठ सौ रुपये में आपके डोर फ्रेम लगा दे, दे लगा दिए जाते हैं, बस just door frame, paints and tiles. जो आपकी सैनिटरी फिटिंग्स है वो आपके अलग अलग डिपेंड होता है, इसमें खर्चा इसमें ज़्यादा आता है।
ठीक है, मैनुअली आपका खर्चा मतलब मैनुअली इतना फ्रेम स्ट्रक्चर बना दिया जाता है। उसके बाद हमारा बारह सौ में थोड़ा हमारा प्लम्बिंग, सैनिटरी फिटिंग्स, टाइल्स वाली वो आइटम जुड़ जाते हैं। उसके बाद हम जान लेते हैं इसमें ये भी बात होता है कि सीमेंट आप कौन सा यूज करेंगे, उसके बाद स्टील है कौन सा यूज करेंगे, ठीक। उसमें जो आइटम्स होते हैं वो सभी लिखे जाते हैं कि आपको जो प्लम्बिंग सैनिटरी फिटिंग्स है वो कौन सी क्वालिटी यूज करनी है, प्लस आपका जो स्विचेस है वो कौन सी क्वालिटी का यूज करने हैं। सभी जो अगर आपको जो क्वालिटी है वो पहले लिख ली जाती है कि कौन सी क्वालिटी का आपको इसमें मकान में लगाना है, बिल्डर के प्लस ओनर के बीच में। तो सीमेंट पे कितना खर्चा आता है, अब हम जान लेते हैं कि सीमेंट पे आता है सोलह से सत्रह परसेंट का आपको खर्चा आ जाता है, सोलह से सत्रह परसेंट सीमेंट पे। वहीं हम सैंड की बात करते हैं, सैंड क्या होता है आपका रेत और बदरपुर, ठीक है, दोनों चीज़ होती है इसमें बारह से तेरह परसेंट में इसमें खर्चा आता है। उसके बाद हम बात करते हैं एग्रीगेट, जो गिट्टी होता है उसमें आता है आपका सात से आठ परसेंट का खर्चा आपका वहाँ पे गिट्टी पर आ जाता है। और स्टील पे खर्चा आ जाता है आपका दस से पंद्रह परसेंट लगभग स्टील पे खर्चा आता है, क्योंकि कॉलम होता है, फुटिंग होता है, स्लैब होता है, तो उसी बेस पे इसका थोड़ा परसेंटेज बढ़ जाता है, इस बेस पे हमारा खर्चा इसमें बढ़ जाता है। वहीं हम फिनिशिंग की बात करते हैं तो पेंट होता है, जो पेंट आपका चार परसेंट का खर्चा लगभग पेंट पे आ जाता है। वहीं हम ब्रिक वर्क की बात करते हैं तो वहाँ पे लगभग इक्कीस परसेंट खर्चा आ जाता है। इक्कीस परसेंट में ये होता है जो ब्रिक मेजनरी होते हैं, फाउंडेशन से लेकर आपका टॉप पैरापेट वॉल तक आपका ब्रिक मेजनरी चलती है, तो इसी बेस पे आपका लेबर, इसमें लेबर हो जाता है, प्लस आपका ब्रिक्स हो जाती है, तो इसलिए कॉस्ट आपका बढ़ जाता है। वहीं हम बात करते हैं टाइल्स की, तो टाइल्स में हमारा एट पॉइंट वन परसेंट आ जाता है। इसमें आपके फ्लोरिंग, किचन, बाथरूम में लगभग टाइल्स और प्लस लेबर पे खर्चा लग जाता है। वहीं हम बात करते हैं फिनिशिंग व फिटिंग्स के बारे में। विंडो को लगाने में कितना खर्चा आ जाता है, विंडो को लगाने में हमारा तीन से पाँच साढ़े तीन परसेंट लगभग खर्चा आ जाता है विंडो लगाने में। वहीं हम बात करते हैं दरवाजे में, तो तीन से साढ़े तीन परसेंट आपको दरवाजे में लगाने में खर्चा आ जाता है। इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल जो फिटिंग्स होती है, जैसे कंडक्टिंग पाइप होती है या फिर आपके स्विचेस लगते हैं, विद मटेरियल विद लेबर के साथ में कॉस्ट आपका साढ़े छः परसेंट लग जाता है। वहीं हम सैनिटरी फिटिंग्स की बात करें तो साढ़े चार परसेंट लग जाता है, प्लम्बिंग फिटिंग पाँच से छः परसेंट। अब हम बात करते हैं कुछ नोट्स के बारे में जान लेते हैं कि क्या नोट्स हैं। Cost of labour and material, जो आपका कॉस्ट है लेबर मटेरियल पे है आपका घर बनाने में वो क्या लगता है। तो आपका जो लेबर कॉस्ट है, आपका लेबर कॉस्ट है टोटल कॉस्ट का तीस से पैंतीस परसेंट लगभग खर्चा लग जाता है। अगर आपका दस लाख खर्चा लग रहा है पूरे मकान को बनाने में, दस लाख का, ठीक है, दस लाख का खर्चा लग रहा है बनाने में, तो उसको सिंपल क्या करना है, तीस से आपको ये गुना कर देना है, तो आपको लगभग ये खर्चा आपको लग जाता है, ठीक है, ये आपका लेबर पे खर्चा लग जाता है। वहीं हम बात करते हैं मटेरियल पे, तो मटेरियल पे लगता है सिक्सटी फाइव से सत्तर परसेंट, ठीक है, सिक्सटी पैंसठ से सत्तर परसेंट आपको लगभग आपका लगभग आपका सत्तर परसेंट खर्चा लग जाता है मटेरियल मटेरियल पे।
अब थोड़ा और आगे जान लेते हैं कि सेल्फ कॉन्ट्रैक्टर, अगर आपको मकान में खर्चा बचाना है तो वो कैसे बचाएंगे आप। तो एक तो होता है आपको खुद को आपसे जो बिल्डर से ना काम करवा के खुद से काम करवाए, जैसे आपको खुद से मटेरियल परचेस करे, उसमें खुद से मटेरियल परचेस करेंगे तो आपको क्वालिटी पे और उस पर भी फोकस करेंगे। दूसरा यह है कि जो लेबर्स हैं वो आपकी सेविंग हो जाएगी, क्योंकि आपको सुपरविजन है खुद करनी पड़ेगी और आपको भागदौड़ भी थोड़ा खुद करना पड़ता है, तो वहाँ पे आपको जो सेविंग है कॉस्ट की, वहाँ पे आपको लगभग पंद्रह परसेंट आपको बच जाता है। ठीक है, अगर आपके पास दस लाख का है, यहाँ पे दस लाख आपको खर्चा लग रहा है लगभग बनाने में, तो वहाँ पे आपका पंद्रह परसेंट आपको खर्चा बच जाता है। ठीक है, तो इस तरह से आपको ये लगभग आपका दस लाख पे पंद्रह हज़ार डेढ़ पन एक लाख पचास, मतलब डेढ़ लाख रुपए खर्चा आपको लगभग बच जाता है दस लाख में। तो उसके बाद हमारा देख लेते हैं कि कॉस्ट ऑफ फाउंडेशन। उसके बाद हम जान लेते हैं कि अगर आपको घर बनाने में ग्राउंड फ्लोर बनाया आपने, तो ग्राउंड फ्लोर को बनाने में ग्राउंड ओनली सिंगल स्टोरी घर बनाने में दस से पंद्रह परसेंट लग जाता है ओनली फाउंडेशन फाउंडेशन में खर्चा आपका प्लिंथ लेवल, जो कुर्सी लेवल होता है उस लेवल से नीचे नीचे, प्लिंथ लेवल से नीचे नीचे का खर्चा दस से पंद्रह परसेंट खर्चा आपका लग जाता है। वहीं हम बात करते हैं सुपर स्ट्रक्चर की, वहाँ पे आपको नब्बे से अस्सी पचासी परसेंट तक आपका खर्चा लग जाता है ओनली ग्राउंड फ्लोर से ऊपर बनाने फर्स्ट फ्लोर का। अब थोड़ा और जान लेते हैं कि सेकंड स्टोरी, जो सेकंड स्टोरी खर्चा आपका लग जाता है वो पचासी परसेंट से नब्बे परसेंट लग जाता है ग्राउंड फ्लोर का। अगर आपने फर्स्ट फ्लोर, आपने ग्राउंड फ्लोर, ग्राउंड फ्लोर पे क्या होता है, ग्राउंड फ्लोर पे जो खर्चा आपका जो सेम प्रोसेस वही रहता है। देखिए आपको फाउंडेशन में यहाँ पे दस परसेंट है, वही हमने फाउंडेशन आपने नहीं बनाई, वहीं सिंगल स्टोर में सिंगल स्टोर में आपने फाउंडेशन नहीं बनाई, तो वही आपका यहाँ पे खर्चा बच जाता है। और जो अपने कुर्सी लेवल प्लिंथ लेवल से ऊपर से खर्चा लगता है, वहीं आपका जैसे कि नब्बे परसेंट लग रहा है तो वहाँ पे नब्बे परसेंट लग जाता है। मतलब टोटल कॉस्ट का जितना आपका ग्राउंड फ्लोर पे सपोज कीजिए दस लाख रुपये लगता है, दस जैसे कि आपका दस लाख रुपये लगे, तो वहीं पे आपका फर्स्ट फ्लोर पे जो खर्चा लगेगा दस लाख का, दस लाख का आपका पिचासी परसेंट लगभग, यहाँ पे मैं पिचासी परसेंट लिख देता हूँ, यहाँ पे पिचासी या फिर नब्बे परसेंट, लगभग पचासी परसेंट से नब्बे परसेंट आपका खर्चा बच जाता है। तो ये आपका इतना खर्चा लग जाता है वहाँ पे। ठीक है, दस लाख दस लाख का है तो लगभग साढ़े आठ लाख रुपये आपको फर्स्ट फ्लोर पे लग जाते हैं। वहीं पे हम बात करते हैं जैसे कि आपने किसी बिल्डर से बात करा, भाई हमारा जो खर्चा है अच्छी क्वालिटी का, मतलब सैनिटरी फिटिंग्स भी प्रॉपर होनी चाहिए, मार्बल मार्बल होना चाहिए, टाइल्स होनी चाहिए, तो उसमें अपने आइटम आपने सब जुड़वा दिए हैं, उसमें सीमेंट अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। तो अब वो जो रेट बताया उसने मतलब सत्रह सौ पर स्क्वायर फीट लगभग लेगा उसमें।
अब टोटल एरिया हमारे पास उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ बीस है, ये उन्नीस सौ बीस और अट्ठारह सौ, इन दोनों में थोड़ा डिफरेंस है, देख लेना यहाँ पे आपको। ये स्लैब, ये आपका फ्लोर एरिया है और सॉरी बिल्टअप एरिया आपका जो ग्राउंड फ्लोर है, फर्स्ट फ्लोर है, और ये आपका जो एरिया है वो है आपका स्लैब एरिया, जो आपका लेंटर जिसको आप बोलते हो, लेंटर स्लैब छत का एरिया है। तो उसी जो छत का एरिया होता है उसी से वो कॉस्ट जुड़ेगा। जैसे यहाँ पे टोटल कॉस्ट आप जान लेते हैं कि उन्नीस सौ बीस हमारा एरिया होगा कवर वहाँ पे स्लैब का एरिया से, और रेट हमारे पास सत्रह सौ रुपये का बिल्डर ने क्या हुआ सत्रह सौ रुपये वो रेट कर रहा है। तो अब हम इन दोनों को गुना कर लेते हैं, हमारे पास जो खर्चा आ रहा है कितना, सर ये कितना है, दो फ्लोर, मतलब आपने दो फ्लोर को मकान बनाने में ये खर्चा आपका आएगा बत्तीस लाख चौंसठ हज़ार, बत्तीस लाख चौंसठ हज़ार आपको खर्चा आपका आएगा। इसमें अच्छा क्वालिटी का आपका वुडन डोर विंडो आपका plus door window frame with frame के साथ में, शटर के साथ में आपका सैनिटरी फिटिंग्स हो जाती है, प्लम्बिंग फिटिंग्स हो जाती है, इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स हो जाती है, प्लस आपका मार्बल्स हो जाता है, किचन बाथरूम में टाइल्स हो जाती हैं, पैरापेट हो जाता है प्रॉपर पक्का, उसमें मड फर्श का टाइल हो जाती है, ठीक है। तो वो हमारा वहाँ पे अगर आपने देखा होगा जो अपने एग्रीमेंट होता है तो उस एग्रीमेंट में आपको पेमेंट में इस तरह से वर्ड्स में भी लिखी जाती है। अब हम जान लेते हैं खर्चा आइटम रेट्स में कितना आ रहा है। तो वहाँ पे हमारा सीमेंट पे आ रहा था सोलह परसेंट, तो सोलह परसेंट हमारा सीमेंट में खर्चा आ रहा है, तो सोलह परसेंट कितना होगा, पाँच लाख बाईस हज़ार लगभग आपको घर बनाने में पाँच लाख बाईस हज़ार इतना खर्चा आपको लगभग सीमेंट पे लग जाएगा। वहीं हम बात करते हैं सैंड की, जो रेत लगना है, तो रेत लगभग आपका बारह परसेंट लगभग खर्चा आ जाएगा। तो मतलब यहाँ पे आपका तीन लाख इक्यानवे हज़ार लगभग लगभग चार लाख आपका रेत पे खर्चा आ जाएगा। अब बात करते हैं गिट्टी को बनाने में, गिट्टी में लगभग साढ़े सात परसेंट आ जाता है, मतलब दो लाख चवालीस हज़ार आठ सौ, मतलब लगभग यहाँ पे ढाई लाख का खर्चा आपका गिट्टी पे लगने वाला है। वहीं हम बात करते हैं स्टील पे, तो स्टील पे लगभग यहाँ पे हमारा खर्चा जो आ रहा था वहाँ पे, तो ये हमारा है दस से दस परसेंट, ठीक है, ये हमारा ये दस परसेंट है। तो दस परसेंट का कितना हुआ, लगभग तीन लाख छब्बीस हज़ार चार सौ, तीन लाख छब्बीस हज़ार चार सौ लगभग आपका स्टील पे खर्चा आने वाला है। वहीं बात करते हैं फिनिशिंग पे जो पेंट लगना है, तो ये जो ब्रिक वर्क है तो ब्रिक वर्क यहाँ पे आ जाता है, क्योंकि फिनिशिंग में ब्रिक वर्क नहीं आता है। तो फिनिशिंग में हमारा पेंट और टाइल्स जाती हैं, तो पेंट्स में हमारे पास चार परसेंट, तो कितना आ जाता है एक लाख तीस हज़ार, तो लगभग आपका पेंट में डेढ़ लाख लगभग एक तीस लाख का खर्चा आ जाएगा। ब्रिक वर्क की बात करते हैं तो लगभग साढ़े पौने सात लाख खर्चा आएगा, जिसमें ब्रिक्स होती हैं प्लस आपका लेबर खर्चा, तो दोनों चीज़ पर आपका ये खर्चा लगभग आपका इस खर्चा इसमें आ जाता है। वहीं बात करते हैं टाइल्स में, तो टाइल्स में आपका आठ परसेंट खर्चा आ जाता है। तो फ्लोरिंग आपका जो फ्लोर होता है फ्लोरिंग पे प्लस आपका वाल्स में किचन बाथरूम के अंदर, तो आपका लगभग ढाई लाख खर्चा आपका उसमें आ जाएगा फीड मटेरियल के साथ में।
अब जान लेते हैं फिटिंग्स के बारे में कि आपका फिटिंग्स जैसे कि विंडो फिटिंग है तो विंडो का डोर, विंडो आपका डोर फ्रेम प्लस शटर, तो भी आपका तीन परसेंट आपका खर्चा आ जाता है, लगभग आपका एक लाख का खर्चा आ जाता है। वहीं हम दरवाजे की बात करते हैं तो तीन परसेंट खर्चा आपका लगने वाला था यहाँ पे, और आपका कितना हुआ सत्तानवे हज़ार नौ सौ बीस खर्चा ये आपका लग जाता है वहाँ पे लगभग अप्रोक्सीमेट, ठीक है। अब आपकी इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स तो साढ़े छः परसेंट आपका इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स में जिसमें कंडक्टिंग पाइप फिटिंग्स होती है, स्विचेस होते हैं, वायर्स होता है, तो इसी बेस पे वहाँ पे खर्चा यहाँ पे बढ़ जाता है। तो ये आपका दो लाख का खर्चा आपका लगभग इलेक्ट्रिकल्स में लगने वाला है। सैनिटरी फिटिंग्स में चार परसेंट हमने निकाला था सैनिटरी फिटिंग्स में, तो एक लाख तीस हज़ार आपका सैनिटरी फिटिंग्स में लग जाता है। इसमें आपके सैनिटरी फिटिंग्स कौन सी होगी, जैसे किचन बाथरूम में जो आपकी टैप लगती है, टूटी होती है, तो वे आपका, ठीक है, टूटी हो गया तो वो हो गया। प्लम्बिंग फिटिंग्स में आपका जैसे किचन बाथरूम के अंदर जो सैनिटरी फिटिंग्स होती है, टॉयलेट्स का होता है, चार इंची पाइप होता है, रेन वाटर हो जाता है आपका, डब्ल्यू सी बाथरूम के लिए आपका सीवर लाइन से कनेक्शन हो जाता है, तो वो आपका लगभग पाँच percent with material with labour के साथ में, तो लगभग डेढ़ लाख खर्चा वहाँ आपके आपको लग जाता है। तो टोटल कॉस्ट हंड्रेड परसेंट परसेंटेज यहाँ पे हमने निकाल दिया है और टोटल कॉस्ट निकल के आ गया है बत्तीस लाख चौंसठ हज़ार। तो अप्रोक्सीमेट आपका यहाँ पे इतना खर्चा लग जाता है मेटेरियल पे, लेबर पे, आपको सब बता दिया मैंने। तो आई होप इससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि आपको घर बनाने में, जब भी आप घर बनाएंगे तो वो आपको यहाँ पे एक आइडिया मिल जाएगा कि यहाँ पे कितना खर्चा लगने वाला है। तो प्लीज़ अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और ज़रूर शेयर कर देना। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.